कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है? कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. दोस्तों यहाँ पे आपको दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इनको सबसे पहली बार लाया गया था 1972 में एक ग्लोबल थिंक टैंक जिसका नाम है क्लब ऑफ रोम, उसके द्वारा। सेकंड स्टेटमेंट बोलता है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इनको हमें 2030 तक अचीव करना है। तो बताना है दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ।